हर एक इंसान को एक मन्जिल की तलास होती है और जब हमारा हर एक गदम हमारी हर एक सास के साथ एक ही सपना देखता है तो मन्जिल मिली जाती है केदार कंठा कि अगर आप लोग को देखने को मिलेगा कि अगर आप लोग किदार कंठा ट्राइक करना चाहते हैं तो कैसे आप किदार कंठा ट्राइक खुच से अंडर बजट कर सकते हैं तो उसमें नमबर वन आप लोग को पता लगया कि यहां तक ट्रांस्पोर्ट कैसे करना है किदार कं सकती हम cover करेंगे एक दिन में और फिर उसके बाद हम करेंगे के दार करन्था का ट्रैक मेरा भाई आरा है चोड़ने के लिए मुझे अभी राउंड नौ बजला है बस हाट अज़ेगी तो फिर अभी लाल हम जल्दी जा रहे हैं ताकि बस बस देखके बैठके समान वगरा सेटल कल ले सारी देहरदून के लिए बस किते बजये चलेगी इस फिलाल मैं देहरदून पहुत गया हूँ यह देहरदून आइसबटी बस दे के भारवाली रोड है तो वहां से मैं करीब साढ़े देस बजे चला था और यहां प्रस्ते बस्ते चाय बज गये शुटगे और यहां से अब हमें जाना है मसूरी बस दा तो उसके लिए मु सब्सक्राइब करना पड़ेगा अगर आपको जल्दी है तो आप प्राइवेट आटो भी ले सकते इसके चाली से पचास रुक आपको लगभग भू लेंगे तो मसूरी बस टेंट पर आपको दो तीन इंपॉर्टेंट चिजे बतानी ज़रूरी है क्योंकि जो वहां से बस चलती है संकरी विलेज के लिए डारेक्ट बस चलती है वह सिर्फ आठ बजे चलती है सुबह मॉर्निंग में जिसकी टिकेट की बुकिंग वहीं काउंटर भी हो जाती है जो कि अरूंट से साथ साथ बजे के बीच में स्टार्ट हो जाती है तो बेटर कि आप वहीं पर है और फिलाल मैं हूँ अभी सांकरी में एक होमिस्टे में होमिस्टे की डिटेल्स और बाकी जिज़े आपको रेखने को बिलेंगी अभी फिलाल बज गया है सुबह का राउंड दस और मैं कर निकला हूं ब्रेक्वास्ट तो नास्ते में यहां पर पराठे और अलू और मत करने के लिए जल्दी से आपको पता देता हूं कि जिस होमिस्टे में रुका हूं उसका नाम है हिमालियन होमिस्टे और यहां पर बलबीर जी मिलेंगे या फिर रोहिद भाई मिलेंगे जो आपर ट्रैक कराते हैं के इनकी डिटेल्स में आपको डिस्रिप्शन में डाल आपको दूए एक स्कूर गरणे के बाद मार्कें घूम लेते हैं और साथी साथ में यहां पर डूरिं के लिए और यहां पर होमस्टेज हैं वह जादा था लकरी की बनेवें पूरे प्रॉप प्रॉप प्रॉपपर विलेज वाली स्टाइल में बट देज होमस्टेज में रुकवड़ा है पूरा आपको सिमेंटब वाला रूम मिलने वाला है विटे या नाम एपका रिया कौंशी क्लास में बढ़ते हो आप फिप्ट तो फिलाल हम स्टार्ट करते है मार्केट से यहां पर चोटी सी मार्केट है अब आपको सारे समान मिल जाता है एवन अपको अगर रेंट के लिए कोई भी तो अबी मार्केट वार्क इसाप्स के यहां पर तो अबीब किसी दुकान पर जाकर पता करता हूं कि क्या है ककॉस्ट गेर्स की अगर आप कुछ से पर्चेस करना चाते हैं रेंट पर लेंगे जाते हैं फिलाल पहले मार्केट घुम लेते हैं एक बार पूरी तकता भी मार्केट खुली नहीं अच्छे से अभी 11 बज़ रहा है रोक्स और धूप अच्छी घासी आ गई है तो गईस यह है फोटी सी मार्केट यहां की और फिलाल मुझे टूटपेस ले ले लेते हैं एक बार टूटपेस ले लेते हैं वह टूटपेस देजे चोटाला यहां पर सीजन का डायम कॉन सर राता है यह चल था दिसमबर तक सारा समान मिल जाता है जयक्त रकेट यह जयक्त रकेट सब शब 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 जाता है यहां पर उपर एक शॉप है, मैंने अभी विडियोड बनाई है, आप देख सकते हैं, वहां से बुकिंग करा सकते हैं, यह लोग 1000 रुपी से 1800 तक लेते हैं, एस पर दी सीजन, और अभी यहां से जिबलाइन पूरी जाती है, आप छे देखेंगे वहां आगे गाउं तक, और मौर्णिंग में उठते हो, तो अमेजिंग रेट कलर का जो व्यू आता है, अमेजिंग रखता है, यहां पर जो लोग है, वह ज्यादा हला गुला वाला महल अप्रिशेट नी करते हैं, तो अगर आप लोग पार्टी वाले महल से आ रहे हो, गाना वाना, फुल साउंड वा आता है, तो अब यह महीं चलते हैं, देख के आते हैं, कैसा है मंदिर, तो फिलाल हम पाँचे हैं, मंदिर में, जसे कि आप मेरे बगल में देखोगे, यह है टेम्पल, काफी बड़ा, काफी बड़ा इरिया है इसके अचारोर, तो अगर आप आते हो यहां सांकरी विलेज म तो यह मंदिर भी आप ज़रूर विलेट कर सकते हैं, क्या नाम है अपका? देवराज, कौन से क्लास में करते हो आप? देवराज, बताओ मंदिर के बारे में, मंदिर कब खुलता है और कैसे होता है हम पर, क्यों हार वागरा कब बनाए जाता है? यहां पर ते बार तो अभी अब कराने मंदिर करता है तो गुम करते हैं तो आप हो परो ragone कर दो आप ताह्स सलवे गिंत wiring जान इस वह स्सक्राइब होला और क्यों से कीन सवानी सीलेट में हो यहां हो आप पतॉर अब नंदिर कर सोग्रा है आधाथ यहां कत पर शौरानी साल पुड़ा अगरा आप लोकल लोक हो झाल षों आगलता हूं वक्षा उक जब यह की सिरन पहला कि काफी पुज लोक लोकल अथे हैं और पूजायर करते हैं यह भिछ पसक्षा कर कार गाता है विए अज्ब क्षिए घर में अवतार ले यह अदर हुआ बज़ हो तो तो उस टाइम पे बीए मंदिर खुला आता है तो और इसके साथ-साथ मंदिर के सामने कुछ आपर एक और प्लेस बनाया हुआ है नोगी है मतलब किसरी की कि इते होगी मतलब किसरी की मिंटिंग होती होगी नहीं ले जाता ना तब होती है अच्छा तो बेसिकली एक मिटिंग स्पोर्ट है यहां पर यहां पर पुजारियों की मिटिंग होती है कि किसी गाउं में अगर देवता को ले जाना है तो क्या हम फॉलो करेंगे उसके लिए चोटी सी मिटिंग होती है इस एरिया में और यहां पर पोरा लखडी का मंदिर है वह भी है वह जो बसता है या या फी स्फोपी से सिग्वय जैसे कि अब मैं आफ पीछस सभी यह भूल normal is it पुरा मिझे लगए लगाए यह पीतल का है पीतल का बनाया हुआ है और आप जैसे नकासी देखिंगे बहुती अमेजिंग नकासी करीवी लखड़ीगी और जैसे कि आप देखिए यह तेम्पल पुरा है यहां पर पर काफी भीड़का और आपको एक्टिविटी देखने को म आपको पुरा में जा रहे हैं डंडा बेंड एक व्यूपइंट है वहाँ पर तो यहां पर इनका हमिस्टे है पुनम जी वह एल्प कर रही है मेरी एक्स्टोर करने में कि पुनम जी जो है योगा टीचर है और साथ-साथ मैं और जितने भी इनके क्लाइंट से हाथ है उनको भाई पोस्टे सेंड भी करते हैं अगर आप चाहिए तो पुनम जी फोड़ा बताईए कैसे आप करते हो क्या क्या चीजिए और अवेलेबल है और गिनिक में जैसे मतल कि हमालेसे लाओन अवारख कहा आपर जसे जाते हैं और जूस है यहां ऑर पर ढूंआ पर दू थो टाइप के रोडो एंडो रणा एक सी वक्थियूंडून जो कि मैं दो कभी कर रह कि पाए नहीं हैं का फ्रुटे जी क्हब बहुत अश्य होता है म貌न रक एल्थ के लिए को आपके पोश्ट से अब सस्क्राइब गैर हम अबाट ने करना होता है कि हमेरे इतो जो मैंने एक ग्रूप बना रखा है एक प्रोड़क्त करके तो मैं उस बंदे को इसे एड कर दूंगी कि मतलब जो शीजनल पोड़क्त है मैं लिज उसमें अपलोड कर दे रही हैं तो उन पर यहां से विचर इवाद के पास वह तरह नहीं जाएं जाए और वह पर आपको दिखाता हूं पहले हम पर होमेजंग डिखा देता हुआ अंकल से बोल भी रहा था है मुझे यहां रुखा ना चीथा अपने अमेजंग होमेजंग होमेश्टी है चलो वह दिखा तो इहां प कर रहा है पर यहां पर डाइनिंग अपर लगा मुझे ब्रीख अभी तो फिलाल एरिया इसे साथ साथ लोकल्स की फोटो लगाई हुए है नोने लोकल ड्रस पहनी हुए टोपी वगरा पहनी हुए तो वह भी अच्छा लग रहा है यहां पर तो मदला अगर आप बैट कहा रहे तो आपको लगेगा कि यार आप कहीं अलग जगह पे हो और अलग विलेज में ह प्राइवेट वाले रूम भी अवेलेबल हैं जो कि मुझे काफी अच्छे लगे क्योंकि यह देखो जैसे यह बंकर बैडिंग बगल में बगल में ब्राइवेट रूम बनाया हुए है जिसमें दो लोगों की बैडिंग है और अच्छी बात है कि यहां से व्यू बड़ा है नोर्मल बेडिंग और अच्छी बात है कि अमेंशा नीचर को प्रमोल करते है और आपको मतलब हर चीज को और गनिक रखने की कोशिश करते हैं और साप सुतर रखने की कोशिश करते हैं यह पड़ी अच्छी चीज मिज़े लगी है अगर आते हो तो आपको यह चीज का काफी मजा आने वाला है जो हम अभी होमस्टे में आयें उससे दो कदम के दूरी पर यह तांडा बेंड है यह बेसिक बेंड है तो इसकी खास बात यहां से एक अमेजिंग देखने को मिलता है जैसे कि आप नीचे देखेंगे यह तमसा रिवर है और साथी साथ में आपको स्वर्गा रूहनी की पीक यहां पर देखने को मिल जाती है तो अगर आप शाम को आते हो या सुबे को आते हो अर्ली मॉनिंग तो यहां पर बैट के बहुत अच्छा टाइम क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हो कैसे लगे आपको डाइंडा बेंड से व्यूज कमेंट करके रेशुर बताना और अभी हम फिलहल जा इच्छाप पढ़ बता है तो यहां से झाल